हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए एक बहुत ही बढ़िया option strategy लेके हाजिर हुआ हूँ और ये मेनली एक selling strategy है, लेकिन this is one of the most reliable option strategy I have ever came across. इसकी एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा है, मोर देन 90% अगर मैं बोलूँ फिर भी मैं गलत नहीं होऊंगा। 95% तक एक्यूरेसी आपको मिल जाती है। लेकिन ये strategy आप हमेशा अप्लाई नहीं कर सकते, उसके लिए आपको प्रॉपर सेटअप की इंतज़ार करनी पड़ेगी। तो ये strategy कब अपनानी है, कैसे अपनानी है, मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा विथ फ्यू एग्जांपल्स। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, मैं हूं राजीव, Updex में आप सभी को स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो then please consider subscribing and साथ में ये बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए आज की option strategy डिस्कस करते हैं। तो strategy डिस्कस करने से पहले मैं आपको option chain का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद दिलाना चाहूँगा एंड I am sure आपको शायद मालूम ही होगा। जैसे ये जो हाईएस्ट OI होता है ना, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, हाईएस्ट OI और हाईएस्ट चेंज इन OI। जैसे ये करंट expiry है निफ्टी का, यहाँ पर हाईएस्ट आउटस्टैंडिंग OI जो है वो लगभग 50,000 की OI है, ये 500 के लेवल पर 11,500, और हाईएस्ट चेंज इन OI भी सेम लेवल पर ही है। तो इसका मतलब है निफ्टी इस वीक में 11,500 पर एक बहुत ही स्ट्रांग रेजिस्टेंस फेस करने वाला है, ठीक है। लेकिन ये लेवल थोड़ा दूर है, तो आप सेकंड हाईएस्ट जो चेंज इन OI है वो एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, और ये पहला रेजिस्टेंस होगा R1 होगा और ये वाला होगा R2, ठीक है। सो पहला जो रेजिस्टेंस होगा वो 300 की लेवल पर होगा और दूसरा 500 लेवल पर, ठीक है। तो सिमिलरली पुट साइड में भी वैसा ही है, जो हाईएस्ट आउटस्टैंडिंग OI होगा वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। यहाँ पर जैसे 11,000, यहाँ पर 42,000 की OI खड़ी है और चेंज इन OI यहाँ पर 18,000 है, लेकिन हाईएस्ट चेंज इन OI जो है वो लगभग 23,000 की OI है 11,100 के लेवल पर। तो पहला जो सपोर्ट होगा ये होगा S1, मतलब 11,100, और दूसरा सपोर्ट जो होगा S2 वो होगा 11,000 की लेवल पर, ठीक है। और ये strategy based on this supports and resistance. इसके लिए आपको क्या देखना होगा, चलिए मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूं।
मैंने एक स्क्रीनशॉट लेके रख दिया था, ये निफ्टी का option chain है टेकन ऑन 14 फरवरी और ये ट्वेंटी फेब का डेटा है। तो यहाँ पर आपको क्या देखनी है इस strategy में, आपको देखना है call side and put side में जहाँ पर significant change in OI buildup हुआ है। तो पुट साइड में यहाँ पर कोई सिग्निफिकेंट OI तो नहीं दिख रही है, चेंज इन OI, ठीक है, आउटस्टैंडिंग OI नहीं, चेंज इन OI। लेकिन कॉल साइड में देखो यहाँ पर सिग्निफिकेंट चेंज इन OI है, ये है 12,200 के लेवल पर और स्पॉट कितना है 12,105। तो इसका मतलब ये है ट्वेंटी फेब तक, मतलब expiry तक 12,200 जो स्ट्राइक है ये एक बहुत ही स्ट्रांग रेजिस्टेंस का काम करेगा और इसी का आपको फायदा उठाना है। यहाँ पर हाईएस्ट चेंज इन OI क्यों बिल्डअप हुआ? क्योंकि यहाँ पर जो बड़े बड़े प्लेयर्स है F I I, D I I and pro traders, वो लोग यहाँ पर short किए हैं। वो लोग का मानना है कि 12,200 जो लेवल है ये इतनी आसानी से ब्रीच नहीं होने वाला है, इसीलिए वो लोग यहाँ पर दबा के कॉल राइटिंग की है, ठीक है। तो आपको उन लोग को ही फॉलो करना है। तो आपको क्या करना है, 12,000 की जो कॉल है इसको राइट करनी है, ठीक है, और आपको होल्ड करते रहना है अगले expiry तक। यहाँ पर देखो आपको कितना premium मिल रही है, 39.7, लगभग 40 रुपीज़ की premium आपको कलेक्ट हो रही है। और ये कितना आज फोर्टीन है और ट्वेंटी फेब, लगभग 5-6 दिन, तो 5-6 दिन में आपको 40 रुपीज़ का premium मिल रही है, तो ये बहुत बढ़िया है। इंटू सेवेंटी फाइव करने से लगभग 3000 है कि नहीं, तो with in five to six days आपको 3000 प्रॉफिट मिल रही है। और जैसे मैंने बताया कि ये one of the most reliable strategy है, 95% ऑफ द टाइम आपको प्रॉफिट ही मिलेगी। लेकिन हाँ, ये strategy आप हमेशा अप्लाई नहीं कर सकते, उसके लिए आपको ये सेटअप की इंतज़ार करनी पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए मैं आपको चार्ट में दिखाता हूँ अगले 20 तारीख तक इसका क्या हाल हुआ था। तो ये 14 फेब का डेटा है और हमें देखना है 20 तारीख में ये कहाँ पर जाके क्लोजिंग दिया। तो मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो हम लोग 14 फेब की डेटा लिया था ना, तो 14 फेब यहाँ पर ये 13 और ये है 14। तो यहाँ पर देखो फोर्टीन फेब में यहाँ पर आपको short करनी है 12,200 कॉल, है कि नहीं। सो, ये देखो ये लेवल है यहाँ पर, मतलब आपने ये लेवल में short किया। आपका मानना है कि निफ्टी 20 तारीख तक 12,200 लेवल क्रॉस नहीं करेगी। तो देखो ट्वेंटी फेब में ये कहाँ जाके क्लोजिंग दिया, ये 12,080 के आसपास क्लोजिंग दिया, तो आपको पूरा का पूरा premium मिल गया, है कि नहीं। तो इसलिए मैंने बोला कि ये strategy बहुत ही एक रिलायबल strategy है, तो आप बहुत आसानी से इसमें जो premium है वो कलेक्ट करके मुनाफा कमा सकते हो। चलिए और एक दो एग्जांपल देखते हैं। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग देखो, आपको फोर्टी रुपीज़ का premium कलेक्ट हो रही है, तब जो वॉलेटिलिटी है वो बहुत ही कम था। ये जो आईवी का फिगर है वो देखो लगभग टेन इलेवन की रेंज में है, तब भी आपको फोर्टी रुपीज़ का premium कलेक्ट हो रही है पाँच छः दिन में। और अगर ये वॉलेटिलिटी इंडिया विक्स अगर बढ़ जाती है तो फिर आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगी, ठीक है। तो चलिए और एक एग्जांपल देख लेते हैं। ये है आपका नाइन्थ मार्च की डेटा है, तब निफ्टी का स्पॉट था 10,451। तो यहाँ पर देखो पुट साइड में कोई सिग्निफिकेंट OI बिल्डअप नहीं है, मतलब चेंज इन OI। लेकिन call side में देखो यहाँ पर 11,000 के लेवल पर है, उसके बाद 10,800 के लेवल पर है और 10,700 का लेवल पर भी एक सिग्निफिकेंट OI बिल्डअप देखने को मिल रही है। तो आप इन तीनों स्ट्राइक में से कोई भी एक स्ट्राइक में short कर सकते हो। उस टाइम देखो निफ्टी बहुत ज़्यादा गिरा, लगभग फाइव परसेंट गिरा, इसलिए आपको दूर दूर में ये हाईएस्ट चेंज इन OI दिख रही है। तो आप यहाँ पर भी कॉल short कर सकते हो 10,700। तो यहाँ पर भी आपको फोर्टी रुपीज़ का premium रिसीव हो रही है, ठीक है। अगर निफ्टी 10,700 का नीचे जाके एक्सपायर हो जाती है तो आपको ये पूरा का पूरा premium रिसीव हो जाएगी। तो ये नाइन्थ मार्च की डेटा है और ये ट्वेल्थ मार्च का है, तो बीच में सिर्फ तीन दिन ही है। तो तीन दिन में आपको फोर्टी रुपीज़ का premium मिल रही है। तो ये भी हम लोग एक बार टेस्ट करके देखते हैं। ट्वेल्थ मार्च है ना, और हम लोग ये डेटा कब लिया था, नाइन्थ मार्च को। तो ये ये देखो यहाँ पर, तो एज पर OI 10,700 जो लेवल है, ये वाली लेवल, ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो आपको टेन थाउजेंड सेवन हंड्रेड सी को राइट करनी है, कलेक्टिंग premium फोर्टी रुपीज़। तो अगले तीन दिन में मतलब बारह मार्च तक ये देखो बहुत नीचे जाके एक्सपायर हो गए। तो यहाँ पर भी आपको बहुत बढ़िया मुनाफा ही मिला। चलिए और एक दो देख लेते हैं। उसके बाद देखो ये रिसेंट है, ये सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट, ये बहुत रिसेंट डेटा है। यहाँ पर भी देखो ये नया जो वेबसाइट है nse का, वहाँ से लिया। तो यहाँ पर थोड़ा कम दिख रहा है ये सारा फिगर्स, लेकिन पहले जो हम लोग देखा ये सारी यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट में दिख रही है। और यहाँ पर मैं एक चीज़ बता दूँ, ये जो सिग्निफिकेंट OI है ना, ये मोर देन वन मिलियन होनी है, ठीक है। मोर देन वन मिलियन मतलब टेन लैक्स। तो यहाँ पर ये इलेवन लैक्स है, ये ट्वेल्व लैक्स है, यहाँ पर एटीन लैक्स है। तो सिग्निफिकेंट OI मतलब मोर देन टेन लैक्स, ठीक है। और अगर आप नए वेबसाइट में देखोगे nse बीटा वर्जन में, तो यहाँ पर लगभग आपको ट्वेंटी फाइव टू थर्टी थाउजेंड, क्योंकि ये सारी डेटा नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स में है, ठीक है। पहले जो हम लोग देखा वहाँ पर नंबर्स ऑफ शेयर्स था, तो डिवाइडेड बाय आपको सेवेंटी फाइव करना है। तो आपको सिग्निफिकेंट OI जो है वो लगभग twenty five thousand to thirty thousand के आसपास अगर मिल जाती है या उससे ज़्यादा, तो ही आपको ये strategy अपनानी है। तो यहाँ पर भी देखो कॉल साइड में ये वाली जो स्ट्राइक है इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यहाँ पर थर्टी टू थाउजेंड की OI खड़ी है। तो ये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेगा, तो आपको उसी का ही फायदा उठाना है। आपको इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड कॉल को short करनी है, ठीक है। यहाँ पर देखो आपको premium कितना मिल रही है, फोर्टी एट। तो फोर्टी एट बहुत बढ़िया premium ही है। तो तीन चार दिन में आपको अगर इतना premium मिल जाती है तो ये बहुत बढ़िया premium ही होगा। लेकिन हाँ, ये strategy अपनाने के लिए आपको थोड़ा इंतज़ार तो करना पड़ेगा, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। आप अगर चाहो तो इसको बैक टेस्ट कर सकते हो। अभी जैसे मैं करंट option chain दिखा देता हूँ, ये फर्स्ट अक्टूबर expiry की डेटा है, आज तो ट्वेंटी एथ सितंबर है। तो यहाँ पर देखो कहीं पर सिग्निफिकेंट OI बिल्डअप दिख रही है कि नहीं, मतलब चेंज इन OI। तो यहाँ पर ऐसा कोई खास नहीं है, कॉल साइड में तो नहीं दिख रहा है। यहाँ पर सिक्सटीन थाउजेंड की OI है फाइव हंड्रेड, तो ये इतना सिग्निफिकेंट नहीं बोल सकते। लेकिन पुट साइड में हाँ, यहाँ पर ये ट्वेंटी टू थाउजेंड की कॉन्ट्रैक्ट्स है, तो यहाँ पर भी आप पुट short कर सकते हो। Though this is not very significant number, but आप एक चांस लेके देख सकते हो। तो आप ये strategy को बैक टेस्ट करने के लिए इलेवन थाउजेंड वन हंड्रेड की पुट को short कर दो, कलेक्टिंग premium थर्टी फाइव रुपीज़। और देखो अगले थर्सडे तक ये कहाँ पर जाके एक्सपायर हो जाती है, ठीक है। लेकिन ये इतना सिग्निफिकेंट नहीं है, तो ये मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, फिर भी आप इसको टेस्ट करके देख सकते हो। तो है ना ये बहुत ही आसान सा strategy, आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching, take care.